तो हलो दोस्तों कि आप सभी को पता है कि जो हम यहाँ पर मेसनरी वर क्यानि की जो अपने घर का दिवाल बनाते हैं उसमें ऐसे कौन-कौन से प्रिंसिपल्स का यूज किया जाता है या फिर ऐसे कौन से प्रिंसिपल्स का हम यूज करके बनाएं जिससे हमारा वो मेसनरी वर क यानि कि दिवाल अच्छी तरह से create हो और एक अच्छा strength, एक अच्छा bond create हो और उसमें ऐसे कौन-कौन से parameters देखने का मिलते हैं वो हम समझने का कोशिस करने वाले हैं आज की वीडियो में और साथी-साथ यह जानने का try करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से tools विगरा का use किया जाता है उसके अंदर जिससे उसको बनाने में आसानी होती है और एक अच्छी तरह से bond और एक अच्छी तरह से strength और एक अच्छी quality का machinery और कहाँ पर create होता है तो आईए समझने का try करते हैं हमारा पहला tools इसके अंदर निकल करके आता है जिसे कहते हैं travel की बात करें तो जिसे हम सुब सेंड और water का use करते हैं यानि कि रेती और सिमेंट और पानी को मिला करके बढ़िया पेश्ट नुमा आकार दिया जाता है जिसका use किया जाता है brickwork के जो भी gaps वेगरा है उसको fill up करने के लिए एक bond देने के लिए एक joint create करने के लिए हम motor वेगरा का fill करते हैं ताकि एक यूज करके इसकी सार पे जिसका use करके हम brick को अच्छी तरह से cut कर सकते हैं आगे की और बड़े दोस्तों तो आता है यहाँ पर plumb rule जिसे हम plumb up कहते हैं इसका use होता है दोस्तों verticality of the work को check करने के लिए यानि कि दोस्तों जो हमारे आपर structure है वो vertically direction में अच्छी तरह से stable खड गया है फिर पीछे के और दब गया है उसको check करने के लिए proper alignment को देखने के लिए हम इसका use करते हैं देख सकतो है यहाँ पर use किया गया है जिस तरह से यहाँ पर चेक करना तो इस तरह से देख सकतो है पट्टी पर लागर कर चेक किया है अगर wall आगे होती तो जिसके करन क्य रहता है जो plumb up सीधा है वो अंदर की और दबने का try करता वही अगर wall पीछे होती तो यह यहाँ पर plumb up आगे की और भागने का try करता जिससे हमें alignment पता चल जाता vertical direction में कि wall हमारा अच्छी तरह से create हुआ है कि नहीं अगर यह पट्टी करना यूज करके आप directly अगर यहाँ दोरी यानि कि जो line है और जो plumb up उससे use करेंगे तो आप measurement की मदद से भी check कर सकते हैं यानि कि यहाँ पर अगर आपको 80 mm मिल रहा है तो यह सेम ऊपर की और आपको 80 mm मिलना चाहिए यानि कि 80 mm वहाँ पर उपर भी देखने को मिलना चाहिए जिससे हम कह सकते हैं कि properly जो इसक exactly इसका use किया जाता है दोस्तो होरीजेंटल यहाँ पर वर्क जा रहा है वह अच्छी तरह से होरीजेंटल में है की नहीं है यानि कि लेवल में है की नहीं है किस तरह से तो मानने लीजिए हम flooring की कोई tiles विगणा लगा रहे हैं अगर हम flooring का कोई tiles लगा रहें तो वह एक level म है कि नहीं है उसके उपर इसको रख करके हम चेक कर सकते हैं या फिर हम ब्रीक वर्क जो भी कर रहे हैं वह होरीजेंटल यानि कि एक पोजीशन में है कि नहीं ब्रीक का लेर उसको भी चेक करने के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं बेसिकल इसका यूज किस तरह से किया जाता ह जिस भी horizontal पार्ट को मैं चेक करना है सब्सक्राइट मान लीजे हमारा यह horizontal पार्ट है इसको इसको मैं यहाँ पर 3D मतुला से create कर दूँ तो यह जो हमारा है box अब मैं इसके ऊपर यह वाले portion पर मैं spirit level को रखूँगा अब जिस तरह से मैंने यहाँ पर down किया है अगर level इस side के side अगर down है तो पानी पीछे की side भागेगा आपको पता ही चल रहा होगा dial action इसका हमने use भी किया होगा आपने कई बर dumpy level को set भी किया है तो उसमें आपने देखा होगा जो bubble tube रहता है bubble tube जिस तरह से center में आ जाता है उसी तरह से अगर यह center में यहाँ पर आ जाता है जिस surface के उ पागे आता है हमारा यहाँ पर string and pin string and pin नहीं बेसिकली से line dory के भी नाम से जानते हैं basically इसका use होता है कि जो हमारा horizontal work हो रहा है उसका alignment सीधा हो हम क्या काम करते हैं यह जो brick देख रहे हो आप brick के साथ यहाँ पर हम plumb up का use करके पहला portion और यह दूसरा portion एक alignment सीधी कर लेते हैं और इसके बाद इन दोनों को हम क्या काम करते हैं line dory से बांध देते हैं pin लगा करके line dory के अच्छी तरह से बांध देते हैं ताकि इनकी edges के parallel में line dory जाए और हमारा जो wall है वो एक ही direction में create हो ने तो इससे क्या हो सकता है कि यह दो brick line में आए और तीसरा brick अंदर या फिर ब जाएगा यानि कि expense हमारा यहां पर ज्यादा बढ़ेगा project में तो इस चीज का ध्यान रखना चाहिए हमें कि एक alignment में एक surface अच्छी तरह से create हो by the using of string and pin तो इसका हमें use करना चाहिए और इसकी मदद से कर सकते हैं कि एक लाइन एक direction में बन रहा है कि नहीं फिर इसके बद आगे की और रहे के तो आता है Scabling hammer Scabling hammer यानि कि basically इसका यूज किया जाता है projections हो जिसके उपर stones की बात कर लो या फिर brick वेगरा की बात कर लो तो उसको break करने का काम करता जो भी हैं आपर small projections होते है स्मॉल प्रोजेक्शन सायनी के brick वेगरा पर जो भी कुछ extra burn करके हैं पर मतलब clay वेगरा में फूल गया हो या फिर edges वेगरा सार अपना हो कुछ वहां पर अलग से create के हो उसको कर सकते हो कि अगर क्रो से कट करना हो या फिर accurately size के इसाफ से कट करना हो मान लो कि हमें एक बाट चाहिए यानि कि half of portion में ब्रिक को कट करना हो तब हम यहां पर bolster का use करते हैं देख सकते हो यह हमारा bolster है इस तरह से कुछ छेनी क्या का होता है जिसे चीजल्स कहते है चैनी यानि चीजल्स बट यह चैनी की तरह नहीं होता इसकी जो यहां पर surface of edges रहती है वो यहां पर कुछ चोड़ी पाई जाती है यहां कि size of brick का जो विर्थ है उसके बराबर रहता है जिससे मासानी पुर्वा के एक layer और एक अच्छी accurate form में brick को कट कर पा पाते हैं कि ठोक पाते हैं किसी भी चीज को ठोकना हो जिस तरह से मैंने भी बता है आपको bolster उसको अच्छी तरह से मैं ठोकने के लिए कोई तो इसका यूज करते हैं फिर इसके बाद आगे की और देखे तो आता है square जिसे right angle भी कहते हैं इसका multiple uses है बट ब्रीक मेसलेरी की की नहीं है वह चेक करने के लिए भी हम इसका यूज करते हैं यहाँ फर instruments के यूजिस यह बेसिकली ब्रिक मेसलेरी के लिए हैं और भी बहुत सारे टूल से जिनका यूज किया जाता है तो वह ज्यादा तर देखे तो वह स्टोन वर्क के लिए यूज किया जाता है तो उसक की बुक्त से पहले थोड़ा यहां पर समझने का ट्राई करिए कि बृक मेसल नरी का यहां पर अगर देखें तो इसमें दो टाइप निकल करकर आता है बृक का एक रहता है हमारा यहां पर ट्रेडिशनल ब्रिक और दूसरा आता है दोस्तों यह पर मोडॉल मोडृर वो यहाँ पर उसका कोई भी standard size नहीं रहता, have not been standard size, because इसका जो uses है, तो देखे तो यह जातर good of appearance of valuations के लिए use का जाता है, इसकी size area के इसाफ से change होते रहती है, जिस तरह से आप यहाँ पर देख पा रहे हो, जो इसका यहाँ पर length है, वो length यहाँ पर vary करता है 15-25 cm, और जो इस की ठीकने से, यानि की जो depth है, वो vary करती है, यहाँ पर 5-10 cm, तो इस तरह से area wise हमेशा change देखने को मिलता है, देख सकते लिखा है, traditional bricks vary from place to place, यानि की हर place के इसाफ से यह vary करने का काम करता है, यानि किसकी size हमेशा change होते रहती है, अब आगे की और देखें, तो आगे आता है ह basically modular brick का क्या है, Indian standard institutions से क्या रहता है, suggested रहता है किसके लिए uniform size के लिए, इसका uniform size मिलता है, whole country की बात कर, यानि कि अपनी पूरी country में इसकी size यहाँ पर uniform देखने को मिलती है, और basically इसकी बात करें तो size वगरा की, size वगरा इसका जो nominal size है, वो nominal size इसका 20, 10 और 10 पाया जाता है, य यह है हमारा इसका nominal size, nominal size यानि कि इसके साथ हमेसा motor जो है, यानि कि हम 1 cm का gap छोड़ते हैं, वो fill up करने वाला portion इसके अंदर प्लस रहता है, वो यह इसकी कहलाती है nominal size, वही इसकी actual size की बात करें, यह 19 cm by 9 cm by 9 cm देखने को मिलता है, यह इसकी actual यानि brick की size है, जो brick actual बन करके आ रहता है वो, but nominal size के अंदर हमेसा motor का value हमेसा plus रहता है, देख सकते है, nominal size includes the motor thickness, motor thickness के अंदर हमेसा include रहता है, और देख सकते हो modular bricks का यहाँ पर मैंने brick के साथ रखा हुआ है, कुछ इस तरह से रहता है, इसकी size जिस तरह से मैंने बताया, यह यहाँ पर आपका length रहता है, यह आपका width कहलाएगा और यह आपका depth यानी की thickness कहलाएगा, कुछ इस तरह से रहता है, अब आगे की और देखे दोस्तों तो अब आता है इसका general principle जिसके आधार पर हम check कर सकते हैं, या फिर इसके आधार पर हम यहाँ पर कोई भी work करवा सकते हैं, मैसनरी, जिससे हमारा और good of quality का मैसनरी वर्क यहाँ पर create हो पाए, तो आइए देखने का try करते हैं, पहला दोस्तों कहता है यहाँ पर कि जो हम यहाँ पर brick इस्तिमाल कर रहे हैं, वो हमेसा अच्छी quality का हो, जिसके अंदर से good quality of soundness create हो, यानि कि जो हम दो brick को यहाँ पर एक दुसरे के साथ टकरा में, जो भी उसके यहाँ पर textures होगरा है, वो यहाँ पर nail की मदद से निकालने का try करें, तो ना निकले, इसकी मैंने एक video बना करके रखे कि ब्रीक को किस तरह से check किया जाता है, आप चाहो तो जा करके check कर सकते हो, यहाँ पर eye button मो उसकी link आपको दिख रही होगी, आगे की जो देखे दोस्तों तो आगे आता है, यहाँ पर uniform size and color होना चाहिए, यहाँ एक अच्छी size इस तरह से मैंने बताया कि जो एक standard है, यहाँ पर हमारा size का हर जगए uniform पाया जाता है, तो आप कहीं से भी रे करके, कहीं पर भी आप check करोगे, तो size उतना ही मिलने वाला है, तो ज उसके अधार पर color भी check कर सकते हो, अब इसके बाद आगे की और देखे, तो आगे आता है यहाँ पर, कि जब आप brick work, यानि कि जब आप missionary work कर रहे हो, तो उससे 2 घंटे पहले, या 3 घंटे पहले आप उस brick को अच्छी तरह से क्या काम करो, soked करा हो, क्या पानी, पानी यहों axis of water कह लो, या फिर जितना भी अपने water use किया होगा, वो सारा यहाँ पर यह brick सोख लेगा, जिसके current motor की जो strength रहेगी, वो यहाँ पर lose कर जाएगी, क्योंकि आप सभी को पता है, कि cement एक ऐसा agent है, जिसके अंदर lime का content ज़्यादा पाया जाता है, lime को पानी की मातरा ज़्याद जिसके करण जितना हमने उसके अंदर पानी add किया है, वो उतने पानी के कारण हमें एक अच्छा strength motor के अंदर देखने को मिले, और हमारा जो यहाँ पर bond है, वो अच्छी तरह से create हो, अब आगे की और चलें, तो आगे हमारा यहाँ पर आता है दोस्तों, कि जो भी हमारा यह दो कीकिते हम यहाँ पर frog, यहामारा frog है, तो जो नीचे वाला portion है, वो हमारा कहलाता है, यहाँ पर bed, तो जो bed हो हमेशा ने होना चीए, यह downward direction में होना चीए और फोग है, वही है, यहाँ पर point कहरा है, आप टेकली तेकली, गलेए वो भी ही अंदे, फैकली लैड़ आता है, मसाला वेगरा fill up करेंगे यानि कि मोटार fill up करेंगे तो उसकी roughly portions की वज़ा से हमें एक अच्छा bond एक अच्छी strength यहाँ पर create होगी जिससे हमारा जो भी bond वेगरा है वो अच्छी तरह से यहाँ पर create होगा इसलिए हम यहाँ पर frog वाले portion को ऊपर रखते हैं अब आगे की और द में होना चीए यह नहीं कि हम यहाँ पर excess of cement वह बढ़ा दें अच्छी strength के चक्कर में जितना cement बढ़ा होगा उतना heat of hydration create होगा और उतनी जल्दी वह आपकी फटेगी तो यह नहीं है कि हमें cement बढ़ा ही देना है तेक जो प्रोपोजन है जो quality है उसका ही इस्तमाल करें जिसस आपका strength अच्छी तरह से create हो ताकि आपका जो भी यहाँ पर work है वह अच्छी तरह से create हो आगे चले तो आगे आता है दोस्तों यहाँ पर जो हमारा brick बैट है यहाँ पर आपको brick बैट दिखे रहा होगा पिक की मदद से जो brick बैट है उसको avoid करना चीए construction यानि कि जो भी हम म quantity यहाँ पर brick बैट ज्यादा निकल जाए या ज्यादा तूड़ जाए हम इसका ज्यादा use करने लगते हैं walls वगरा के अंदर में but multiples joints वगरा create होते हैं जाब walls के अंदर में उसकी strength यहाँ पर decrease होने लगती है जिसके कारण आप इसको avoid कर सकते हैं जो भी हमारा brick बैट है उसको इंदर ज्यादा joint वेगरा ना आए और आप consider कर सकते हैं यहाँ पर English bond बनाने के लिए अब English bond क्या होता है bond के कितने type होते हैं अब हमारा just जो हमारा आने वाला है यानि कि next video उसके अंदर हम लेने वाले और अच्छी तरह से discuss करेंगे मैं try करूंग आपको समझाने के लिए त अच्छी तरह से यहाँ पर joint हो properly अच्छी तरह से strength create करें एक अच्छी तरह से safe हो और उसमें खासकर English bond को आप लेने का try करिए यह हम बात करेंगे English bond को क्यों लेने का try करना चाहिए क्या इसी खास बात है हम उसके अंदर हम यहाँ पर discuss करेंगे आब आगे की और बढ़े तो हो सकता है उसका जो यहाँ पर joint है भी हो ताजा होने के कारण उसमें क्रेक्स हो सकते हैं तो इसलिए आप उसको avoid कर सकते है प्रोपर स्ट्रेंथ देने के लिए एक प्रोपर सेप और एक साइज देने के लिए बॉंड देने के लिए आप एट लिस्ट 1.5 मीटर तक ही जाई आप उसमें जा करके और भी जो भी वाल सेगरा के डीटेल सेगरा यादि कि उसके क्रोस सेगरा अच्छी तरह से आप डीटेल में स्टडी कर सकते हो अब आगे की और बड़े दोस्तों यहाँ पर आता है जो प्लास्टर वर्क करते समय हमें आप चाहिए रहता है हो जाता है बट हम एक काम कर सकते हैं उसको अच्छी तरह से थोड़ा से आप रुफली साफ कर दें तो हमें यहाँ यहाँ पर 12 से 19 से mím का गैप मिल जाता है जिससे जहुं प्लाश्टर वर्क करते हैं तो वॉल में से रुफ पोर्शन होने के वाए से प्लास्टर आपर में हमारा जो भी मोटार है वो ओवरलेफ हो जाए यानि बाहर के और निकल जाए या फिर उसका एक लेवल में फिलिंग हो जाए हम यहाँ पर जाड़ू की मदद से अच्छी तरह से उसको साफ कर सकते हैं यानि कि पहले उसको अच्छी तरह से फिलप कर दीजे फिर उसको ठम हो तो एटलिस्ट उसके एक या दो हथाहते तक हमें उसके करना चाहिए, यानि के कूरिंड करना चाहिए पानी देना चाहिए यानि कि जो भी हमारा पर सिलीकेट सव्गेरा इसस्तिम्लम और किया और किया है उसकी आप अच्छी तरह से स्क्रें यहाँ पर निकार तेम के यह एफिरांगर से सकते जिस तरह से मैंने बताया 1.5 मीटर आप एटलिस्ट पर डे बनाई है जिससे आपका वाल वेगरा गिरे नहीं तो आप दूसरे दिन जब उसका यूज कर रहे हो तो इसमें एक और पॉइंट में एड़ करना चाहूंगा कि जब भी आप यहाँ पर दूसरे दिन मेशनरी वेगरा प्रोवाइड कर दें उस मोटार की उपर वारे लेयर पर ताकि हमारा जब दूसरा जोइंट हम क्रियेट करें तो प्रोपर यहाँ पर स्त्रेंथ क्रियेट हो उस जोइंट में अच्छी तरह से स्त्रेंथ हो और दूसरी बात उसको हम यहाँ पर पहले वाले लेयर यानि कि ऊपर वाले लेयर को जहां से हम ब्रीक वर्क स्टार्ट कर रहे हैं, उसे हम यहाँ पर बीजा सकते हैं, गीला कर सकते हैं, ताकि हमारा दोनों का बोंड अच्छी तरह से क्रियेट हो, तो आप वीचिस का ध्यान रखिए, और मैं यहाँ पर बता रहा था कि जो हम इसक आते हैं, तो जो इसके फोल्डिंग है, हमें ट्राइ करना चाहिए कि ऐसा बनाएं, ऐसी हाइट पर रखें, जिससे हमारा एक बार में उसका यूज हो, यानि कि सिंगल वर्क में हम सिंगल इसके फोल्डिंग में जो ब्रीक वर्क हमें करना हो, वो हाईयर लेवल तक हम कर प बिदेंगे, अगे की और देखें दोस्तों आगे हमारा अता है तुधेड की बात करें, तो बेसıkली इसके नाम की अधर पर पर पसी सफार रहते हैं, जिससे आतूदी करते हैं, आप देख सकते हैं, इसका मैं मैंने इमेज लिया है, यहां पर जो मैं आपको दिखाना ये सकते हैं तो इसमें हम यहां पर जो भी हमारा बहुत बेसिकली जिस तरह से मैंने बता था जब हमारा यहां पर मोटार ओवरलेप कर जाता है तो कुछ उस तरह से हम साफ कर देते हैं तो देख सकती हो यह साफ किया गया है जिसके करण यहां पर जोईंट है उसमें थोड़ा-थोड़ा आपको गेप देखने को मिल रहा होगा तो इ नया प्रोजेक्ट लेने में सहायता हो कोई भी आपका वर्क ही देखेगा तो आई होप आपको तूथिंग का मतलब समझ माया होगा जिस तरह से बता रहा था मैं यहां पर तो हमारा था ओल्ड स्ट्रक्चर के साथ जाम यहां पर नियू स्ट्रक्चर क्रियेट करते हैं तो उसके बीच में तरह से अपको अच्छी तरह से समझ माई होगी इसके अंदर मैंने सारा डीटेल्सवाइज आपको बताने का ट्राई कीया है कि अएक टम्स को अच्छी तरह से संजाय है इसके रिलिक्टर में कोई भी दाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो आपको पीप इस वीडियो में आज के लिए इतना ही बाई-बाई टेक केर एंड गुडबाई